जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. और आज indian air force ने आप सभी एयरफोर्स के एस्पिरेंट्स के लिए जिन्होंने अपना AFCAT 1 2022 का एग्जाम दिया था, अब उनकी Merit List आपकी जारी कर दी है। जितने भी हमारे एस्पिरेंट्स जिन्होंने एनसीसी, CDS या फिर AFCAT Entry से हैं, जिन्होंने अपना प्रेफरेंस Air Force Academy को ऑप्ट किया था, अब उनकी Merit List जारी कर दी गई है। तो आज की ये नोटिफिकेशन क्या है, इसके बारे में आज हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। तो जैसा मैं आप सभी को बता रहा हूँ कि indian air force ने Merit List Air Force Academy के लिए आपका जारी कर दी है, जिसका कोर्स January 23 से आपका स्टार्ट होगा। और इस लिस्ट में AFCAT, CDS, NCC Entry और Service Entry वाले सभी candidates के आपके नाम भी हैं। टोटल 382 ऐसे candidates हैं जिन्होंने इस Merit List में अपना नाम दर्ज करवाया है और उन्होंने सफलता प्राप्त की है। अब उनकी जो ट्रेनिंग रहेगी आपकी Air Force Academy में January 23 से आपका कंडक्ट होगी। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और आप सभी 382 candidates जिन्होंने इसमें आपका नाम आया है आप सभी का, उन सभी को भी कॉन्ग्रेचुलेट। हम सभी जानते हैं कि सबसे पहले आपकी ऐसी Merit List आती है जहां पर Air Force Service Selection Board यानी कि AFSB के द्वारा जिनको सेलेक्ट किया जाता है उनके पहले लिस्ट आती है, तो ये लिस्ट आपकी वही है। इसके बाद आपकी फर्दर Merit List वाली जिसमें मेडिकल स्टेटस होता है उस लिस्ट को जारी किया जाएगा और वही लिस्ट आपकी फाइनल लिस्ट मानी जाएगी। जी हाँ, वो आपकी फाइनल लिस्ट होगी। ये आपकी हम कह सकते हैं कि प्री क्वालिफाइड लिस्ट है। और जो आपकी सेकंड लिस्ट होगी जिसमें आपका मेडिकल स्टेटस दिखाया जाएगा और उस लिस्ट में जिसका नाम रहेगा वही आपके Air Force Academy में आपका जाएगा। इस बार की जो आपकी Merit List है वो रिलेटिव पोजीशन बता रही है जितने भी हमारे Recommended एस्पिरेंट्स हैं, candidates हैं। और इस लिस्ट से ये पता चलता है कि अभी आप Air Force Academy के लिए पूरी तरीके से सेलेक्ट नहीं हुए हो, लेकिन फिर भी एक आशा है कि इनमें से ज़्यादातर candidates आपके AFA Academy में जाएंगे। तो लिस्ट आपकी name wise, roll number wise और उसमें आपकी हर चीज़ें डिटेल तरीके से दी गई हैं जिसको आप देख सकते हो और हमारे ब्लॉग चैनल पर जाकर उसको डाउनलोड भी कर सकते हो। और यहाँ पर कहा गया है कि a separate list of candidates who are selected to join AFA would be published depending upon order of merit, medical fitness, choice of branch of the candidates and vacancies available in each branch. तो इस तरीके से पूरी आपकी जो लास्ट वाली Merit List होगी उसको बनाया जाएगा। और अभी जो आपके 382 candidates हैं इनमें से ही आपका फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा। तो सभी एस्पिरेंट्स सभी अपने पीपल फर्स्ट मिशन ऑलवेज के मिशन पर आगे चलिए और SSBCrackExams की पूरी टीम की तरफ से आपको ऑल द बेस्ट है कि आप बेहतर करिए अपने आने वाले फ्यूचर में। अगर हम बात कर लेते हैं ऐसे एस्पिरेंट्स की जो अपना AFCAT 1 2023 और AFCAT 2 2023 का एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर आने वाले एग्जाम को देना चाहते हैं, तो वो AFCAT के बारे में जान लें। AFCAT का full form air force common admission test होता है, जिसको indian air force साल में दो बार कंडक्ट करवाया करती है, जिसमें आपके ground duty, non tech, tech और फ्लाइंग ब्रांच के लिए आपका हमारे candidates को लिया जाता है, जिसमें मेल एंड फीमेल candidates दोनों ही आपकी एलिजिबल रहती हैं। और ये सबसे बेस्ट आपकी एंट्री है, जिससे कि आप ग्रेजुएशन करने के बाद अपने indian air force में एयर ऑफिसर आसानी से बन सकते हैं, कमीशन रैंक है। और अगर हम बात करते हैं पेपर की, तो देखिए AFCAT में आपके general awareness, verbal ability in English, numerical ability, reasoning and military aptitude test होता है। 100 क्वेश्चंस आते हैं 300 मार्क्स के, यानी कि एक क्वेश्चन आपके 3 मार्क्स का और उसकी ड्यूरेशन आपकी 2 आवर्स की होती है। EKT वाले जितने भी हमारे एस्पिरेंट्स होते हैं उनको mechanical, computer science, electrical and electronics में पेपर देना होता है। उसकी ड्यूरेशन 45 मिनट, नंबर ऑफ क्वेश्चन 50 और जो मार्क्स होते हैं वो आपके 150 के हुआ करते हैं। हर एक करेक्ट क्वेश्चन के लिए, आंसर के लिए आपको 3 मार्क्स दिए जाएंगे और 1 मार्क आपका डिडक्ट किया जाएगा इनकरेक्ट आंसर के लिए। इसलिए कहा जाता है कि प्रिपरेशन अच्छे तरीके से करिए, जिससे कि आप इनकरेक्ट आंसर देने से बचें। और अगर आप कोई आंसर या फिर क्वेश्चन उसका अटेम्प्ट नहीं करोगे तो आपका कोई भी मार्क डिडक्ट नहीं किया जाता है। पेपर अगर हम पैटर्न देख लें AFCAT 1 और सेकंड 2023 का, तो ये कुछ इस प्रकार से है, जिसमें जो आपका ये येलो पोर्शन है वो जनरल अवेयरनेस को शो कर रहा है। इसमें आपके 25 क्वेश्चंस आते हैं, न्यूमेरिकल एबिलिटी के 20 क्वेश्चन, रीजनिंग के 25 और इंग्लिश और वर्बल एबिलिटी के आपके टोटल 30 क्वेश्चंस इसमें शामिल रहते हैं। AFCAT 1 2023 की सबसे इंपॉर्टेंट डेट देख लें कि कब आपका नोटिफिकेशन आएगा, कब फॉर्म फिलिंग करना आपकी स्टार्ट होगी। तो देखिए नोटिफिकेशन रिलीज दिसंबर 2022 में टेंटेटिव लिस्ट है। ऑनलाइन एप्लीकेशन जिस दिन आपका नोटिफिकेशन जारी होगा उस दिन ऑनलाइन एप्लीकेशन भी आपका स्टार्ट हो जाएगा। लास्ट डेट इसकी दिसंबर के लास्ट वीक या फिर जनवरी के फर्स्ट ऑफ वीक में रहेगी। एडमिट कार्ड आपका एग्जामिनेशन के 2 वीक्स बिफोर आ जाएगा। एग्जाम डेट फेब 23 में और रिजल्ट आपका मार्च तक आ जाएगा। तो ये आपका पूरा इंपॉर्टेंट डेट्स है जिसको आप देख पा रहे हो। सिर्फ 3 महीने ही आपको बचे हुए हैं। अगर आप अपने आने वाली एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे ऑनलाइन कोर्स से जुड़ सकते हैं। AFCAT 2 23 की एग्जामिनेशन की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं तो नोटिफिकेशन आपका जून 23 में आएगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन की लास्ट डेट जून 23। ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट डेट तो जून 23 है और लास्ट डेट भी आपकी जून के लास्ट वीक या फिर आपका जुलाई का first week. Admit card two weeks before exam. Exam आपका अगस्त में कंडक्ट होगा और इस बार की तरह सितंबर में ही आपका रिजल्ट आ जाएगा। और सितंबर के बाद आपका अगर इस नवंबर महीने में जो हमारे AFCAT फर्स्ट 23 के बच्चे रहेंगे उनकी Merit list भी आ जाती है, जिससे कि आप अपने आने वाले समय में Air Force Academy को ज्वाइन करके भारतीय वायुसेना में कमीशन ऑफिसर बन सको। तो इसलिए आपके लिए हमने AFCAT Exam 23 मास्टर क्लास अब हम लेकर आए हैं, जहां पर आपको रिकॉर्डेड वीडियोस, ऑनलाइन लेक्चर्स हम प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आप हमसे जुड़िए, जिससे कि आप अपनी बेहतरीन तैयारी कर पाएंगे। और कोर्स की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है और सभी कोर्सेज के बंडल्स और टेस्ट सीरीज अवेलेबल हैं। कोर्स में इनरोल होने से पहले आप सभी इस वॉरियर टेन कोड का यूज कर लें, जिससे कि आपको हमारे कोर्स में टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट मिलता जाएगा। जय हिंद and wish you all the best.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और एसएसबी इंटरव्यू, एनडीए, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।